ओके अलो प्रेंट कैसे हो आप सब में हूँ विशी और आप देख रहें बॉंड टु इन्वेश यूट्यूब चैनल कोपी कें स्टोक 305 का बेतरीं से लॉंटम में आपको अमिर बना के ही छोड़ेगा चलिए जानते कौन सा है स्टोक के क्या इसके फंडामेटल क्या इसके टेकनिकल लेवल है और अभी तक आपने अमारी चैनल को सब्सक्राब नहीं किया तो सब्सक्राब जरूर कर लीजिए इससे वीडियों हम हर रोज अर दिन लेते आते हैं और जो बाजो में घंटे वाला बटने उसे जरूर दबा दिजिए जिसको आपको अमारी नोटफिशन सबसे पहले मिल जाए अब हम इस कंपनी के वेल्योएशन के बारे में बात करेंगे वेरी एक्सपेंशिव वेल्योएशन पे हाल फिलाल ट्रेट कर रहा है जो भी वेल्योए 186 के उपर होगी ये इसको वेरी एक्सपेंशिव वेल्योएशन पे डालेगा आप इसकी P-Ratio देख लिजे 28.0% आप इसकी EBITDA ratio देख लिजे 16.12% आप इसमें PEG ratio देख लिजे 1.62% आप इसमें ROCE देख लिजे 46.99% आप इसमें ROE देख लिजे 19.05% अब हम इस कंपनी के quarterly result देखेंगे आप इसमें देख लिजे net sales देख लिजे पिछले quarter से इस quarter में 2.18% की बढ़िया सी upset दिखाई दे रही है आप इसमें net profit देख लिजे इसमें भी 13.88% की बढ़िया upset दिखाई दे रही है पिछले quarter से आप इसमें operating profit margin देख लिजे उसमें भी 0.38% की upset देखने को में मिली है अब हम इस company के annual result के बारे में बात करेंगे जो की year to year result होता है आप इसमें देख लिजे पिछले year से इस year में net sales में 26.86% की बढ़िया सी upset हमें देखने को मिली है आप इसमें consolidate net profit देख लिजे जिसमें भी पिछले year से इस year में 16.68% की बढ़िया सी upset देखने को में मिली है अब इसमें operating profit margin देख लिजे जिसमें अलका सा दबाव देखने को मिला है जो की 2.58% की हमें उसमें downside देखने को मिली है अब हम इस company के share rolling pattern के बारे में बात करेंगे promoter के पास 45% के बेतरिन holding रखी हुई है अब इसमें FIS की holding देख लिजे 21.08% की holding FIS के पास है अब इसमें mutual fund की holding देख लिजे 7.85% की holding mutual fund के पास है मैंने पहले ही बता दिया इस company में place share का कोई चक्कर नहीं है मिन्स के company ने अपना एक भी श्टोग गिरवी रखा नहीं है जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है चलिए अब जहांते कौन सी ये company है और किस sector को ये बिलंग करती है इससे पहले आपने हमारी चैनल को subscribe नहीं किये तो subscribe जरूर कर लिजे और अपने दोस्त और family की साथ share भी किया कीजिए अब तक हम बात करें थे IGL के बारे में मतलब enterprise gas के बारे में अपनी industry में second number पे आता है large cap stock है बड़ी असा dividend भी pay करता है चलिए अब जहांते कौन से technical पे हमें buy करना चाहिए जिससे हमें एक long term में बेतरी मुनाफा हो और अब हम आ चुके हैं IGL के चाहट में आप देखिए इधर लगाता डाउन ट्रेंड में चल रहा आता है बाद में इधर एक channel भी बनी है मैंने अभी draw नहीं किये लेकिन इधर थी यह channel को तोड़के जब यह अप गया तो फिर से एक थोड़ा सा अप मूँग देखने को लिए बाद में जब यह downside है तब यह अपनी जो long term support line है उस पे support लेके वापस bounce back कर गया मैं इसके उपर चला गया बाद में इधर जो अभी हाल फिलाल की support line हो इधर से touch करके नीचे आ गया बाद में इसने नहीं support line trend line जो है वो खीच ले में इसके उपर यह support लेने लगा हाल फिलाल में अभी यह इससे भी नीचे trade करा है तो इसकी जो first support है वो हम करीब 300 या 294 के करीब मान सकते है क्योंकि क्या है कि जो यह 200 days की moving average line है वो भी वही आ रही है देखिए यह red line है तो हम उसका first support 300 और 295 के बीच में मान सकते है और हाल फिलाल में अभी यह buy करने के लिए ही है लेकिन अभी थोड़ा देख लेते हैं कहां तक down जाता है और कोई confirmation upside का मिल जाए तब हम इसके बाय करेंगे क्योंकि जितना down है उतना हम उसको आने देंगे तो हमें क्या है कि long term में बेहतरी मुनापा हो जो इसकी दूसरी support line है वो बहुत नीचे है मिन्सके जो इसकी long term की support line है वो है दूसरी support line अगर वो नीचे आके यह 200 line को भी cross करके नीचे आगे तो यह दूसरी support line की और आने की कोसिस करेगा जो है 260 के करेब अगर इदर आ गया तो best buying opportunity होगे आपको long term में ले जाने के लिए और ऐसे वीडियो हम हर रोज अर दिन लेते आते हैं अभी तक आपने हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और जो बाजू में गंटे वाला बटने इसे जरूर दबा दिजिए जिसको आपको हमारे notification सबसे पहले मिल जाए चलिए मिलते हैं अपने next वीडियो में तब तक के लिए टटाग गुडबाई जई इन